देखो ये क्वेश्चन हमें करना है, क्या क्वेश्चन है, two N C three upon N C three equal to eleven by one, find N. देखो ध्यान दो क्या करना होगा इसमें, जैसे ऐसा है two N C three upon N C three, देखो ध्यान दो तो एन सी आर की लगाओ value N factorial upon R factorial N minus R का फैक्टोरियल होल डिवाइड, देखो N factorial three factorial N minus three का फैक्टोरियल। देखो ध्यान दो ये क्या होगा, देखो यहाँ पर थ्री फैक्टोरियल थ्री फैक्टोरियल कट जाएगा। अब देखो टू एन फैक्टोरियल को लिखेंगे two n into two n minus one two n minus two और टू एन माइनस थ्री का फैक्टोरियल और divide by two n minus three का फैक्टोरियल। देखो whole divide by N factorial क्या हुआ, n, n minus one, n minus two, n minus three का फैक्टोरियल और divide by N minus three का फैक्टोरियल, ऐसे हो गया है ना। देखो टू एन फैक्टोरियल को ऐसे लिखा जिससे ये इससे कटेगा और एन फैक्टोरियल को ऐसे लिखा जिससे ये कटेगा। अब देखो ये आपस में कैंसिल होगा, ये कैंसिल होगा, क्या बचा देखो ये बचा two n, two n minus one, two n minus two whole divide by n, n minus one, n minus two. देखो ये आपस में कैंसिल हो गया। अब देखो क्या हो गया, ये हो गया two, two n minus one, ऊपर से टू कॉमन ले लेंगे तो एन माइनस वन, नीचे n minus one, n minus two, ये आपस में कैंसिल हुआ। देखो ये क्या बच गया, four into two n minus one upon n minus two, ये आया रिजल्ट। तो देखो ये इस टर्म की वैल्यू आ गई है ना, ये इस टर्म की वैल्यू आ गई और ये किसके बराबर है, देखो ये टर्म आ गया four into two n minus one upon n minus two और ये किसके बराबर आ गया एलेवन बाई वन। देखो क्रॉस मल्टीप्लाई करो, ये क्या हुआ एट एन माइनस फोर बराबर eleven n minus twenty two. देखो क्या हो गया, ये हो गया eighteen equal to three n, तो एन इक्वल टू क्या बन गया बोलो सिक्स। यही हमारे क्वेश्चन का आंसर आ गया है ना, ये हमारे क्वेश्चन का आंसर आ गया बोलो क्या एन इक्वल टू सिक्स है ना। तो सिंप्लीफाई करना होता है और कुछ नहीं, मतलब फैक्टोरियल में यही है, देखना पड़ता है कौन सा फैक्टोरियल किससे कटेगा। देखो जैसे ये बड़ा फैक्टोरियल है, ये छोटा फैक्टोरियल है, तो बड़े फैक्टोरियल को ऐसे ओपन करते हैं कि वो छोटे फैक्टोरियल से कटे। देखो जैसे ये n फैक्टोरियल है, n माइनस वन फैक्टोरियल, तो n बड़ा है, n माइनस वन छोटा है, तो n फैक्टोरियल को ऐसे ओपन किया कि ये इससे कटे। हमेशा हमारी यही कोशिश रहती है कि बड़ा फैक्टोरियल ऐसे हम ओपन करते हैं कि वो छोटे फैक्टोरियल से जाकर के कैंसिल हो जाए, तभी वो सिंप्लीफाई होता है। फैक्टोरियल से फैक्टोरियल को कैंसिल करना पड़ता है, ध्यान दो, ठीक है। लिखो बच्चों ध्यान से।